जीवन की सारी समस्या का हल जन्म कुंडली में छिपा है। जन्म कुंडली का अध्ययन कराएं, सारी समस्याओं से छुटकारा पाएं।
नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से हमारे YouTube channel में। मैं हूं आचार्य के तिवारी। दोस्तों, आज हम बात करेंगे मघा नक्षत्र के बारे में। मघा नक्षत्र में जन्मे जातक किस प्रकार से होते हैं, उनकी आय कैसी होती है, पारिवारिक स्थिति और उनके वैवाहिक जीवन के बारे में, और वो जीवन में कितना सफल होते हैं, ये भी आज की वीडियो में हम जानेंगे। तो बने रहें हमारे साथ और देखते रहें। दोस्तों, मघा नक्षत्र को गंडमूल नक्षत्र की श्रेणी में रखा गया है। सूर्य के स्वामित्व के कारण ये लोग काफ़ी ज़्यादा प्रभावी बन जाते हैं। इनके भीतर ईश्वरीय आस्था बहुत अधिक होती है। इनके भीतर स्वाभिमान की भावना प्रबल होती है और बहुत ही जल्दी इनका दबदबा भी कायम हो जाता है। ये बहुत ही मेहनती और कर्मठ होते हैं और किसी भी काम को जल्दी से जल्दी पूरा करने की कोशिश करते हैं। ये थोड़े छोटे कद के साथ सुदृढ़ वक्षस्थल, मजबूत जंघा, वाणी थोड़ी कर्कश एवं थोड़ी मोटी गर्दन के होते हैं। इनकी आंखें विशेष चमक लिए हुए, चेहरा शेर के समान भरा हुआ एवं रुबीला होता है। इस नक्षत्र में जन्म लेने वाले व्यक्ति प्राय अपने पौरुष और पुरुषार्थ के प्रदर्शन के लिए सदा लालायित रहते हैं। मघा नक्षत्र में जन्मे पुरुष बहुत प्रतिभाशाली होते हैं। ये लोग स्वभाव से काफ़ी मेहनती होते हैं और जीवन में नई चीज़ों को आजमाने से कभी कतराते नहीं। इसके साथ ही ये लोग भावुक होते हैं और सबके साथ धैर्य से पेश आते हैं। वैसे तो ये लोग हमेशा दूसरों की बातों को बहुत ध्यान से सुनते हैं, लेकिन इन्हें ऐसे लोग पसंद नहीं है जो जबरन इनकी ज़िंदगी में घुसकर उपद्रव मचाने की कोशिश करते हैं। इनकी एक खासियत यह भी होती है कि इन्हें हर तरह के लोग पसंद नहीं होते। जब प्यार की बात आती है तो महज किसी की खूबसूरत खूबसूरती इन्हें आकर्षित नहीं करती। इन्हें ऐसे साथी की तलाश होती है जिसका व्यक्तित्व खूबसूरत हो, उसका ह्यूमर भी अच्छा हो। मघा नक्षत्र में जन्मे पुरुष न सिर्फ दूसरों के साथ दयालु होते हैं, बल्कि उनके आसपास जो भी चीज़ें होती हैं उनके प्रति इन पुरुषों के मन में खास दया भाव होता है। ये जातक ईश्वर से डरते हैं, इसलिए अपने हर कार्य को बहुत ज़्यादा सावधानी से साथ करने में विश्वास रखते हैं। लेकिन जैसे जैसे समय बीतता है, इनकी ज़िंदगी आगे बढ़ती है, ये लोग अनजाने में ही अपने अज्ञात शत्रु बना लेते हैं। मघा नक्षत्र में जन्मे पुरुष को किसी भी पेशे या व्यवसाय में सफलता पाने के लिए 27 वर्ष की आयु तक इंतजार करना होगा। हालांकि इस नक्षत्र में जन्मे पुरुषों के अच्छे परिवारों से होने की संभावना है, इस वजह से उन्हें धन की कमी जैसी परेशानियों का सामना नहीं पड़ेगा। ये जातक बहुत मेहनती होते हैं, लेकिन इन्हें अपनी क्षमताओं का सही जगह उपयोग करना चाहिए। ये जातक अपने जीवन जीवन काल में कई बार अपना करियर बदल सकते हैं। इस बात को हालांकि अच्छे नज़रिए से देखा जा सकता है, क्योंकि इनके द्वारा चुना गया हर अगला विकल्प इनके लिए पिछले सालों से बेहतर होता है। लेकिन मघा नक्षत्र में जन्मे पुरुषों को करियर पर ध्यान केंद्रित करते समय ज़्यादा विचलित नहीं होना चाहिए। ऐसा करना इनके लिए घातक हो सकता है। मघा नक्षत्र में जन्म लेने वाले पुरुष का वैवाहिक जीवन बहुत ही मधुर और खुशहाल होता है। इस नक्षत्र में पुरुषों की पत्नी काफ़ी ईमानदार होती हैं, घर की हर जिम्मेदारी में बराबर भागीदार निभाती हैं।
वित्त से संबंधित दायित्व भी इसमें शुमार है। जहाँ तक आपके संतान की बात है, संभवतः आपको दो ही संतान की चाह रखते हैं, लेकिन आपको अपनी पहली संतान ज़्यादा प्रिय होगी। इतना ही नहीं, पारिवारिक रिश्तों की दृष्टि से आप काफ़ी खुशहाल होंगे। ससुराल वालों से भी आप सामंजस्य बैठा सकेंगे। खासकर आपकी सास के साथ आपके अच्छे रिश्ते साझा करेंगे। आपके संपूर्ण जीवन काल में आपके दो या तीन रिश्ते होंगे। मघा नक्षत्र में जन्म लेने वाले जातकों को 15 वर्ष की आयु तक अपने स्वास्थ्य का विशेष ध्यान रखना चाहिए। हालांकि इसके बाद 55 वर्ष की आयु तक इनका स्वास्थ्य सामान्य रहेगा और किसी भी बड़ी समस्या से पीड़ित होने की संभावना नहीं है। इसके बावजूद आपको अपने स्वास्थ्य के प्रति सावधान रहना चाहिए। उन लक्षणों पर गौर करना चाहिए जो कैंसर का कारण बन सकती हैं। इसके अस्थमा और मिर्गी जैसी बीमारी के लक्षणों पर भी नज़र रखने की आवश्यकता है। जरा सी भी तबीयत खराब होने पर तुरंत चिकित्सक से संपर्क करें। अब आइए दोस्तों, महिलाओं के बारे में जानते हैं। मघा नक्षत्र में जन्म लेने वाली महिला भी पुरुष की तरह ईश्वर से डरती हैं। हालांकि महिलाएं पुरुषों की तरह शांत नहीं हैं। मघा नक्षत्र में जन्मी महिलाएं क्रोधी और झगड़ालू स्वभाव की होती हैं। जहां तक ये महिलाएं भौतिक सुख सुविधाओं की भी शौकीन होती हैं और इन सबको हासिल करने के लिए ये महिलाएं किसी अन्य व्यक्ति पर निर्भर नहीं होती, बल्कि अपनी ख्वाहिशें अपनी दम पर पूरा करती हैं। मघा नक्षत्र में जन्म लेने वाली महिला अपने घरेलू और व्यावसायिक दोनों जिम्मेदारियों को निभाने में सक्षम होती हैं। वैसे अपने कामकाजी जीवन को लेकर ये महिलाएं ज़्यादा समर्पित होती हैं और इसमें अच्छा प्रदर्शन भी करती हैं। आध्यात्मिक रूप से ये महिलाएं सहायक होती हैं। कोई भी व्यक्ति अपनी परेशानी लेकर अगर इन महिलाओं के पास जाता है तो वो कभी निराश होकर नहीं लौटता। ये महिलाएं अपने स्तर पर हर संभव मदद करने के लिए हमेशा तत्पर रहती हैं। मघा नक्षत्र में जन्म लेने वाली महिलाएं अगर शिक्षित हैं तो उनका करियर काफ़ी अच्छा होता है। वास्तव में यदि आपके जन्म के समय बृहस्पति ग्रह इस नक्षत्र में स्थान पाता है तो आपको एक सफल पेशे और भव्य जीवन का आनंद लेने से कोई नहीं रोक सकता। बृहस्पति की यह स्थिति महिलाओं को उसके पेशेवर जीवन में बहुत उच्च पद पर प्राप्त करने में मदद करती है। गुरु का प्रभाव ऐसा होता है कि धन हर तरफ से आपकी ओर आकर्षित होता है। इस नक्षत्र में जन्मी महिला का विवाद बेहद विवाह बेहद अमीर परिवार में होने की संभावना है। वह अपने जीवन साथी के साथ बेहद शानदार जीवन व्यतीत करेगी। हालांकि उच्च कोटि का जीवन जीने के लिए इन महिलाओं को दिखावा करने से बचना भी चाहिए। अगर आपके शिक्षा और आय के बारे में बात करें तो आपके पास धन संपत्ति और सेवक होंगे। आप दुर्लभ वस्तुओं के व्यापारी, राज्य स्तर के उच्च अधिकारी, बड़े व्यापारी, वकील, न्यायाधीश, राजनीतिक, इतिहासकार, प्रवचनकर्ता, कलाकार, ज्योतिषी, भवन का डिजाइन करने वाले, प्रशासक, किसी संस्थान से के अध्यक्ष, प्राचीन सभ्यता और संस्कृत से जुड़े व्यवसाय आदि करके सफल हो सकते हैं। आप प्रायः खुशहाल और आनंदपूर्वक वैवाहिक जीवन जिएंगे और आपकी संतानें भी भाग्यशाली होंगी। जीवन साथी काफ़ी समझदार और दैनिक कार्यों में निपुण होगा। वह परिवार की जिम्मेदारी भी बाखूबी पूरी करेगा। अब आइए आपके प्रथम चरण से लेकर चतुर्थ चरण में जन्मे जातकों के बारे में जानते हैं कि आपका व्यवहार किस प्रकार से होता है। अगर आपका जन्म मघा नक्षत्र के प्रथम चरण में हुआ है तो इस चरण का स्वामी सूर्य है। इस नक्षत्र में जन्मा जातक पंडित अर्थात अपने क्षेत्र का विद्वान होगा। इसका कारक इस चरण का नवसेंस गुरु है। नक्षत्र स्वामी एवं सूर्य दोनों ही विद्या के लिए शुभ ग्रह हैं। दोनों का चंद्र पर प्रभाव जातक को पंडित बनाएगा। मंगल की दशा अंतर्दशा में जातक का भाग्योदय होगा। गुरु की दशा शुभ फल देने वाली साबित होगी। इस चरण में जन्म लेने वाले लोग व्यक्तिगत और व्यवसायिक जीवन में काफ़ी सम्मानित होते हैं। वे अंत में दूसरों की तुलना में अधिक धन प्राप्त करते हैं। अगर आपका जन्म मघा नक्षत्र के दूसरे चरण में हुआ है तो इस चरण का स्वामी शनि है। इस नक्षत्र में जन्मा जातक राजा या राजा समान वैभवशाली एवं पराक्रमी होता है। लग्नेश बुध की दशा उत्तम फल देगी। शुक्र की दशा में जातक का भाग्योदय होता है। इस चरण में जन्म लेने वाले जातक भौतिकवादी होते हैं। वो जीवन में अपने व्यक्तित्व और उद्देश्य को काफ़ी देर से हासिल कर पाते हैं। अगर आपका जन्म मघा नक्षत्र के तीसरे चरण में हुआ है तो इस चरण का स्वामी शनि है। इस नक्षत्र में यदि चंद्रमा भी है तो हर तो व्यक्ति हर हाल में अपने शत्रुओं पर विजय प्राप्त करता है तथा प्रत्येक कार्य में सफलता प्राप्त करेगा। लग्नेश बुध की दशा उच्च सफलता देगी, शनि अनिष्ट फल नहीं देगा। शुक्र व शनि की दशा में जातक का भाग्योदय हो सकता है। इस चरण में जन्म लेने वाले जातक अत्यधिक बुद्धिमान होते हैं, वो उच्च शिक्षा प्राप्त करते हैं और इनके पेशे में उच्च स्तर का बौद्धिक कार्य भी शामिल होता है। अगर आपका जन्म मघा नक्षत्र के चौथे चरण में हुआ है तो इस चरण का स्वामी गुरु है। इस नक्षत्र में जन्मा जातक धार्मिक स्वभाव वाला, अपने संस्कारों के प्रति आस्थावान एवं सभ्य होगा। शुक्र की दशा में जातक का भाग्योदय होगा एवं बृहस्पति की दशा उत्तम फल देने वाली साबित होगी। इस पद में जन्म लेने वाले जातक भावुक होते हैं, साथ ही वह अपने स्वयं के हितों, परिवार आदि के प्रति काफ़ी ज़्यादा झुकाव रखते हैं। तो दोस्तों, ये जानकारी थी मघा नक्षत्र के बारे में। जानकारी आपको कैसी लगी ज़रूर बताएं। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें। चैनल में अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। हम आपके लिए ऐसे ही जानकारी लेकर आते रहेंगे। तो मिलते हैं। जय श्री कृष्ण।